हेलो Guys, aaj ke is video में हम जानने वाले हैं कि Google Pay Se Gas Cylinder book kaise karte hain. तो Guys, आप भी अगर गूगल पे एप्लीकेशन की मदद से घर बैठे ही गैस सिलेंडर बुक करना चाहते हैं तो इस video में आज हम कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं, जिससे आप बड़े ही आसानी से Google Pay Se Gas Cylinder book कर सकते हैं। तो Guys, Google Pay Se Gas Cylinder book करने के लिए सबसे पहले आपको जो गूगल पे का एप्लीकेशन है उसे ओपन करना है। गूगल पे के एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पे बिल्स। तो यहाँ पर आपको पे बिल्स के इस ऑप्शन में क्लिक करना है और जैसे आप पे बिल्स के इस ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys, अभी तक आपने गूगल पे से जितना भी रिचार्ज किया है या जितना भी बिल पेमेंट किए हैं वह सारा हिस्ट्री यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगे। तो Guys, इससे आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट कैटेगरीज, और पेमेंट कैटेगरीज के नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गैस सिलेंडर बुकिंग। तो Guys, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप गैस सिलेंडर बुकिंग के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys, यहाँ पर आपका गैस प्रोवाइडर का नाम शो होगा। तो Guys, आप जिस भी कंपनी का गैस सिलेंडर को बुक करना चाहते हैं वह कंपनी यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys, यहाँ पर आपका है रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर या फिर एलपीजी आईडी। तो Guys, आपके गैस कनेक्शन के साथ जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वह मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको डालना है। और अगर आपके गैस कनेक्शन के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो यहाँ पर आपको और एक ऑप्शन मिलता है एलपीजी आईडी। तो Guys, अगर आपका एलपीजी आईडी 17 डिजिट का है तो यहाँ पर आपको जो लास्ट 16 डिजिट का एलपीजी आईडी है वह यहाँ पर आपको डालना है। फास्ट का जो एक डिजिट है उसे आपको छोड़ देना है। जो आपका 16 डिजिट यहाँ पर रहता है वह एलपीजी आईडी यहाँ पर आपको डाल लेना है। तो यहाँ पर आप दो में से कोई भी एक डाल सकते हैं। तो Guys, यहाँ पर हम मोबाइल नंबर को डाल लेते हैं। मोबाइल नंबर को डालने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का। तो Guys, यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। तो Guys, आपके गैस कनेक्शन में जिसका भी नाम है वह नाम यहाँ पर आपको शो होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर शो होगा और यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा लिंक का। तो Guys, यहाँ पर आपको सबसे पहले जो अकाउंट होल्डर नेम है वह यहाँ पर आपको चेक कर लेना है। अकाउंट होल्डर नेम चेक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लिंक का। तो Guys, यहाँ पर आपको लिंक के ऑप्शन में क्लिक करना है और जैसे आप लिंक के ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। तो Guys, अभी आप जो गैस सिलेंडर बुक कर रहे हैं, गैस सिलेंडर का अभी जो भी रेट है वह यहाँ पर आपको शो होगा। गूगल पे यहाँ पर ऑटोमेटिक रेट को जो है फैच कर लेता है। तो यहाँ पर आपको रेट दिखाई पड़ेंगे। और Guys, अगर आप ऑर्डर को प्लेस करना चाहते हैं यानी कि सिलेंडर को बुक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्लेस ऑर्डर का। तो Guys, यहाँ पर आपको प्लेस ऑर्डर के ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे आप प्लेस ऑर्डर के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys, यहाँ पर आपको एक एरो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपके गूगल पे में एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट ऐड है तो आप किस बैंक अकाउंट का पैसा कटाकर गैस सिलेंडर बुक करना चाहते हैं वह बैंक अकाउंट यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। और बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा पे का, तो यहाँ पर आपको पे के ऑप्शन में क्लिक करना है। पे के ऑप्शन में क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys आप जिस बैंक अकाउंट का पैसा कटाकर गैस सिलेंडर बुक करना चाहते हैं उस बैंक अकाउंट का यूपीआई पिन यहाँ पर आपको डाल देना है। और यूपीआई पिन डालने के बाद यहाँ पर आपको एक चेक मार्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस चेक मार्क के ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका गूगल पे से जो आपका गैस सिलेंडर है वह सक्सेसफुली बुक हो जाएगा। तो Guys इस तरह से आप बहुत ही आसानी से Google Pay Se Gas Cylinder जो है बुक कर सकते हैं। तो Guys I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इस तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।